आल्राइट, जैसे कि अभी आपको supervisory test बताया गया और साथ में walk test बताया गया, अब मैं तीसरा test आपको बता रहा हूँ, यानि कि fire test, fire mode में actually हमें panel को deliver कर देना होता है, after testing, तो इसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना है कि menu के button को press करना है, और आपके जो zone है, उनको आपको fire मे set करने है, यानि कि जो zone 1 है और zone 2 है, उनको मैं F यानि कि fire mode में set कर रहा हूँ, alright, so दोनों ही zone को हमें fire में set कर देना है, W से इसको मैं change कर रहा हूँ, F पर, और थोड़ा सा smoke हम यहाँ पर और ज़्यादा बढ़ा देते है, अब देखिए, जो smoke detector है, उसको मैं smoke दूँगा, और smoke देते ही, यह कुछी seconds में detectors sense कर लेंगे, और उसके बाद मैं panel को signal जाएगा, और sounder on होगा, और साथ ही, यह जो RI है, यह भी activate होगी, so देखते हैं, यह किस तरह से होगा, confirm करिए इसे, राजेंदर confirm करिए, ओके, so F mode को confirm कर दिया गया है, अभी कुछी seconds में यह smoke लेगा और activate हो जाएगा, एक detector activate हो चुका है, जिनको जिनको smoke मिलेगा, और इनकी पटिकुलर intensity होती है, पोटो इलेक्ट्रिक सेंसर की, पोटो इलेक्ट्रिक सेंसर जब पूरी तरह से confirm कर लेगा, कि अभी smoke मिल गया है, और यह genuine fire है, उसके बाद में यह fire alarm rise करेगा, जिसे की false signal आने के जो chances होते हैं, वो बहुत कम हो जाते हैं, यह देखिए, तो आपने देखा कि सारे ही smoke detector एक्टिवेट हो चुके हैं, यह heat detector है, यह activate नहीं होगा smoke से, यह जब proper आग लग जाएगी, तब activate होगा, या फिर इसको अगर टेस्ट करना है, तो आप hair dryer यूज़ कर सकते हैं, अब इसको मैं बंद कर देता हूं, और smoke को सबसे पहले, इसको अगर बत्ति को बुजा देते हैं, सबसे पहले, इसको बाहर रख्या जाएगी, जाएगे, अब मैं इसको fire में से बाहर निकाल रहा हूँ, मैन्यू का बटन प्रेस करें, पासवर्ट डाले और एंटर करें, सेट जोन मोड में जाना है, सेट जोन मोड, सेट जोन पर क्लिक करके, एंटर करें, और जोन वन, जो की fire में जा चुका है, उसको डिसेबल कर रहे हैं सबसे पहले, सो डि के इंडिकेशन पर इसे सेट कर दें, यह देखिए, डिसेबल करते ही, पूरा पैनल यहाँ पर डि अक्टिवेट हो गया है, और यहाँ पर इसकी कन्फर्मेशन भी आ चुकी है, सबसे पहले चुकी रहा है, हाँ जी, तो अभी आपको कौन-कौन से टेस्ट बताएगा है यहाँ पर, सबसे पहला टेस्ट हमने स्टार्टिंग वहां से की तो उसमें क्या हुआ था वाद बिसिकली सब डिटेक्टर एक्टिवेट होने के बाद आ रहा है एक्टिवेट हो गए और फिर उसके बाद सारे एक्टिवेट हो गए थी बट साउंडर नहीं वा जाता एक्टिवेट हैं करेक्ट ओके उसके बाद हमने क्या किया वॉक टेस्ट क्या हुआ है राही एक्टिवेट हुआ हे हम कितने समय तक विए एक्टिवेट रहा और फिर बंद हो गया और उसके बाद हमने fire test किया fire test में basically क्या हुआ fire test और अगर हम fire test को यह supervisory और walk से compare करें तो क्या major difference आपको मिला इसमें हां जी बताईए सर फायर मोड में basically सारी डिटेक्टर अचिवेट हो जाता है okay okay in case there is smoke or fire हां जी all the response indicators get activated okay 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 और पैनल के फीड़ाएगा जाता है ग्रेट कि इस पर्टिक्लर जोन में fire लगी है हां जी अब आप बताईए राजेंद्रा इसमें हम एर कंडिशन या फिर फैन को आन नहीं नहीं है तो यह प्रैक्टिकल आपको रिवाइज करना है थोड़ा सा पसीना आ रहा है आएगा क्योंकि fire alarm system की क्लास है इसमें हम एर कंडिशन या फिर फैन को आन नहीं कर सकते हैं क्योंकि अभी इतना ज्यादा स्मोक जमा हो जाएगा यहां पर कि सफोकेशन हो जाएगा सांस लेने में तकलिव हो जाएगी इसके लिए इसको हमने बंद रखा है एसी और फैन को यह डोर आप ओपन कर दीजिए ताकि जो बहुत जादा ध्यूआ जमा हुआ है वह बाहर चले जाएग इसमें की लेब होती है जिसमें एक तरफ से नहीं करने के लिए ऑभ रजणरे इसका प्राक्टिकल करेंगे ठीक है तो लेट्स टार्टिकल प्राक्टिकल शूरू की जैए वह अगरबत्ति ले लीजिए और लाइटर ले लीजिए और फायर मोड को आप टेस्ट करेंगे साथ ही जो सुपरवाइजरी मोड है जो वाक टेस्ट है उसको भी आप यहाँ पर टेस्ट करके दिखाएंगे सो लेट्स कंटिनूँ बताईए कैसे करेंगे सबसे पहले फॉस्ट वाट वी शूट डू सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए अगरबत्ति रखे रही है हाथ में कोई प्रॉब्लम नहीं है रखे रही है हाँ हाँ जी कंटिनूँ अब यहाँ आजाईए आपको दीखेंगा अच्छे से दीखेंगा उस तरफ आएंगे तो अभी सेट जोन मोड आगे ओके सेट जोन मोड उसके बाद एंडर ठीक है अब जो डी है उसको क्या करेंगे सूपरवाईिजरी के लिए एस पर आपको सेट करना है तो दोनों ही जोन को एस पर सेट कर दीजिये जो न वन और जोन टू गो कि नहीं नहीं हुआ चेंज का बटन दबाने के बाद मैं आपको एंटर से इसको कन्फर्म करना है जब तक आप कन्फर्म नहीं करेंगे तब तक वह सैट नहीं होगा हाँ यह अब कन्फर्म हो गया ठीक है ओके है आल राइट तो टीनों ही डिटेक्टर से एक्टिबेट हो गया है यह दिकें वांन टू तीसरा on going है, ये भी activate हो जाएगा इनके lights दोनों के on हो गए है 360 degree visible light होते है दोनों ही on हो गए ये भी on है, ये भी on है ये भी on हो गया अच्छा ये detector on क्यों नहीं हुआ? क्योंकि heat detector heat detector को on कैसे करेंगे? मतलब test करना है तो आप कैसे करेंगे heat detector को check आपके पास क्या होना चाहिए? blower is hair dryer यूज़ करना पड़ेगा blower is different ये blower है और hair dryer is different ठीक है? around 1500 watt plus की आप hair dryer यूज़ कर सकते हैं 8 to 9 inch की distance पे रखें और exactly जाथ thermistor होता है thermistor पर उसको hit करें जिससे कि उसको hit जाएगा और उसके बाद वो activate हो जाएगा 59 degree Celsius के बाद every degree और every seconds 11.1 degree Celsius के increment होने पर वो activate होता है alright so continue सही है बिल्कुल सही है correct 100% करें अभी आप मुझे walk test करके दिखाईए इसी का करें सब्सक्राप सावiga त हर माम सावभी यह लिए एया तो अभी आप फायर टेस्ट करके दिखाईए सबसे फॉर्स्ट स्टेप क्या करेंगे इसको फायर मोड भी लिखे हैंगे, ओके ठीक है तो इस जोन ना, एक फायर जोन फू फायर एफ, एंटर इसे थोड़ा सा और हिट दे लिए अगर बती होता है कि और जादा दुआ में लिए एस जिदा कियो तो इसे इवड़ा इस जो खेंगे इस जो जो खेंगे प्रम्या बती होता है इस जो खेंगे यह fire test successfully complete हुआ, अब इसके software में आगे बढ़ते हैं हम और बाकी के features को देखते हैं, यह और भी क्या-क्या features होते हैं सबसे पहला था, supervisory, उसके बाद था, walk test और उसके बाद था fire mode finally fire mode में final को deliver किया जाता है, बट जो smoke, बट जो supervisory mode होता है, उसको lamp test भी बोलते हैं उसमें हम light को on करते हैं, यानि कि smoke देकर check करते हैं कि जो detector है, जो RI है, उसके light on हो रहे हैं या नहीं और second जो test था, वो walk test था, उसमें आपने देखा कि किस तरह से lights on होए, सारे detectors के और RI के साथ ही एक बार NSE on होगा, यानि sounder on होगा और off हो जाएगा यानि कि यह testing mode है, finally fire mode में panel को deliver किया जाता है, बस यही थे testing के तीनों mode, इसके आगे अब हम continue करेंगे, इसके बाकी के software को continue करते हैं बहुत सारे और भी features होते, तेरा lots of features in the fire alarm panel, it will use as per the requirement and scenario, तो अब बात करते हैं आगे के बाकी के सारे features की बात करते हैं बात करते हैं